मैं हिमांशु कुमार एक बार फिर से एक नए वीडियो के साथ आया हूं। एक हमारे यूज़र ने हमसे कॉल किया था और ये पूछा था कि मैं एक बिजनेस स्टार्ट करना चाहता हूं और मुझे किस तरह की फॉर्मेट बनानी चाहिए, किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए और फॉर्मेट बनाते समय कैसे इसको सोचना चाहिए कि अगर मैं कोई बिजनेस स्टार्ट करने जा रहा हूं तो इन शॉर्ट में किन किन बातों का ध्यान रखूं, गलत डिसीजन ना ले लूं, क्योंकि जब मैं स्टार्ट करने वाला हूं तो मेरे पास हर चीज़ रिसोर्स कम है, पैसे कम है, मैं उसी में हर कुछ करना चाहता हूं। तो हमें लगा कि हमें भी इस पर एक वीडियो बना के एक और क्लैरिटी देने की ज़रूरत है कि इंडियन मार्केट में आप कितने तरह के ऑप्शन अवेलेबल हैं, कैसे आपको सोचना चाहिए और किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। तो बहुत जल्दी टाइम ना बर्बाद करते हम तब पॉइंट पे आते हैं कि इंडिया में क्या क्या स्ट्रक्चर अवेलेबल है। सबसे आसान स्ट्रक्चर है Sole Proprietorship. Sole Proprietorship क्या होता है? जैसे कि मैं अपना एक पैन कार्ड लिया, मेरे पास ऑलरेडी अपना पैन है और मैं कोई बिजनेस स्टार्ट कर सकता हूँ। मुझे किसी भी तरह की कोई परमिशन या कहीं रजिस्ट्रेशन कराने की जरूरत नहीं है। सही सुना, क्योंकि सोल प्रोप्राइटर में भी बड़ा मामला कॉम्प्लेक्स है। मार्केट में सोल प्रोप्राइटरशिप बनाने के पैसे लिए जाते हैं, मुझे नहीं पता क्या होता है, वो कैसे बनाते हैं, लेकिन हर कोई कुछ ना कुछ रेसिपी ढूंढ ही लेता है पैसा बनाने का। तो मैं उस पर कोई कमेंट नहीं कर रहा हूँ, बिजनेस है, हर कोई अपने हिसाब से करता है, बट सोल प्रोप्राइटरशिप में कुछ नहीं होता है। बहुत आसान, अपने पैन कार्ड को लें, जिस नाम से XYZ के साथ शुरू करना है आप शुरू कर सकते हैं। अगर आप GST के दायरे में आते हैं तो GST registration लेना होता है, अदरवाइज कोई और भी लॉ जिसमें आप अप्लीकेबल हैं आपको रजिस्ट्रेशन कराने की जरूरत होती है और अपना बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं। अब मैं बताऊंगा कि इसमें प्रॉब्लम क्या है, ये बहुत सिंपल है, लेकिन इसकी प्रॉब्लम भी हम बात करेंगे, आगे बात करेंगे। दूसरा जो फॉर्मेट है जो वो भी आसान है, Partnership. Partnership ये होता है कि जब एक से ज़्यादा लोग मिलकर कोई काम करना चाहते हैं और वो किसी लीगल स्ट्रक्चर, मतलब बड़े कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर में ना जाके सिंपल बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं, Partnership है। इसमें कुछ नहीं, एक पार्टनरशिप डीड बनता है, मैं या मेरा एक दोस्त साथ मिल गए, कोई भी नाम रख सकते हैं XYZ, और हम उस पार्टनरशिप डीड को बस नोटराइज कराना होता है और उसके बाद आपको पैन कार्ड अप्लाई करना होता है, पैन कार्ड आ जाता है, फिर आप अपना बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं। अगर आप फिर GST के दायरे में आते हैं तो GST registration mandatory है, अदरवाइज अपना बिजनेस कर सकते हैं। ये बहुत ही आसान है, बट इसकी एक बहुत बहुत आप कह सकते हैं एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम भी है, वो भी बात करेंगे आगे। पहले एक बार समझ ले क्या है, फिर प्रॉब्लम और सॉल्यूशन और उसकी इंपॉर्टेंट पॉइंट को समझेंगे। तीसरी बात करते हैं LLP। LLP क्या होता है? Limited liability partnership. ये पार्टनरशिप का ही हाइब्रिड वर्जन है और स्ट्रक्चर वर्जन है। ये MCA ministry of corporate affairs के थ्रू रजिस्टर किया जाता है। इसका जो बेनिफिट क्या है, एक पहली चीज की इसमें कंप्लायंसेस बहुत कम है, इनकॉर्पोरेशन बहुत आसान है और ये उनके लिए जो प्रोफेशनल लोग हैं उनके लिए बहुत ही अच्छा है। यस, प्रोफेशनल लोगों के लिए ये स्ट्रक्चर बहुत ही अच्छा है। डिपेंड करता है, मैं गारंटी नहीं दे सकता कि ये आपके ऊपर अप्लीकेबल है या नहीं, बट ये सबसे अच्छा स्ट्रक्चर है प्रोफेशनल्स के लिए, क्योंकि इसमें भी अपनी एक प्रॉब्लम है, वो भी हम आगे बात करेंगे जब डिस्कस करेंगे कि किस किस चीज़ों के लिए इसमें थोड़ी सी प्रॉब्लम है। इसके बाद अगर हम बात करें तो जो एक नया स्ट्रक्चर है OPC। OPC होता है वन पर्सन कंपनी। ये भी Private Limited Company ही होता है, इसके स्ट्रक्चर सेम होते हैं, इनकॉर्पोरेशन प्रोसेस भी जो Private Limited Company का होता है वही होता है। इसमें कंप्लायंसेस LLP से ज़्यादा है, ठीक है। इसके अपने बेनिफिट है, अपने नुकसान है, वो हम आगे डिस्कस करेंगे। स्ट्रक्चर MCA के थ्रू होता है। इसके बाद अगर हम बात करें तो Private Limited Company होती है, इसमें एक से ज़्यादा लोगों की रिक्वायरमेंट होती है। OPC में एक आदमी कर सकता है, जैसे कि किसी के पास सिंगल हैंडेड है तो OPC जा सकता है, लेकिन अगर वो 1 2 3 4 दोस्तों के साथ मिलकर काम करना चाहता है और स्ट्रक्चर वे में काम करना चाहता है, जैसे स्टार्टअप के लिए सबसे अच्छा स्ट्रक्चर प्राइवेट लिमिटेड है। क्यों, वो भी हम बात करेंगे। इसके बाद अगर हम बात करें तो Public Limited Company है, वो बहुत ही कॉम्प्लेक्स है, आपके लिए वो अप्लीकेबल नहीं है। अभी हम इसी पे बात करते हैं। अब हमने जो स्टार्टिंग की इसके अब बेनिफिट और सिस्टम समझते हैं और किस पे क्या अप्लीकेबल होगा वो देखते हैं। देखिए, सोल प्रोप्राइटरशिप और Partnership की जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है, ये आपकी एंटिटी और आपके पर्सनल एसेट को बाइफर्केट नहीं करता। इसका मतलब ये है, अगर कोई गड़बड़ी हो गई और कोई देनदारी बनती है बाद में, तो आपको ये पेमेंट आपके पर्सनल एसेट से भी होगा। अगर आप कोई ऐसा बिजनेस करते हैं जो रिस्की बिजनेस है, बहुत ऐसे बिजनेस है जो रिस्की बिजनेस हो सकते हैं, अगर उस तरह के कोई बिजनेस में है तो मैं वैसे लोगों को ये सोल प्रोप्राइटर और Partnership सजेस्ट नहीं करूंगा, क्योंकि अगर कुछ गलती हुई तो आपकी जो पर्सनल एसेट होगी ना, वो भी अटैच कर ली जाती है। तो ये आपको सोचना है कि आपका नेचर क्या है। लेकिन अगर मैं दूसरे कॉन्टेक्स्ट में देखूं कि अगर आप बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं और कम पैसे में स्टार्ट करना चाहते हैं, तो सोल प्रोप्राइटर और Partnership बहुत अच्छे हैं, बशर्ते रिस्क फैक्टर आप क्रॉस चेक कर लें। अब आगे बढ़ते हैं कि LLP का जो बेनिफिट क्या है, एक तो देखिए कंप्लायंसेस कम है, इनकॉर्पोरेशन का प्रोसीजर बहुत आसान है और इसको डिसॉल्व करना भी आसान है। लेकिन अब प्रॉब्लम की बात करें, देखिए अगर आप इसमें सोचते हैं कि फंडिंग वंडिंग करानी है या बैंक से लोन लेना है, बैंक लोन तो ठीक है, फंडिंग वंडिंग के केस में इसके अपने स्ट्रक्चर की प्रॉब्लम है। यहाँ इक्विटी बेस नहीं होता है, कैपिटल सब्सक्रिप्शन बेस होता है। तो अगर आप ये सोचते हैं कि फ्यूचर में आपको फंड रेज करना है, वीसी के पास जाना है, एंजल इन्वेस्टर के पास जाना है, तो ये स्ट्रक्चर थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स है आपके लिए, ये आप पे सूट नहीं करता। लेकिन अगर आप इस तरह के सेक्टर में नहीं है जहाँ पे आपको फंड रेज करना है, जैसे मैंने बताया था कि प्रोफेशनल लोग जो CA, architect, engineer, doctors, ये इस प्रोफेशन के लिए बहुत ही अच्छा स्ट्रक्चर है।
टैक्स रेट सेम है, 30% का स्लैब है, उसमें कोई अलग नहीं है, कंप्लायंसेस आसान हो गए। और जो सबसे इंपॉर्टेंट है कि अगर इसको आप बंद करना चाहें तो इसका भी प्रोसेस बहुत आसान है। अब हम बात करते हैं OPC 1% कंपनी और Private Limited Company. देखिए स्टार्टअप में जो सबसे कॉमन चीज़ है फंड रेज करने का, तो जो टैक्स रेट है वो तो सेम है, बट यहाँ पे इक्विटी बेस होने के कारण आप फंड रेजिंग भी आसान है। साथ के साथ LLP और OPC और प्राइवेट लिमिटेड में सबसे बड़ा एडवांटेज है कि जो आपकी लायबिलिटी है, आप जितना स्टॉक होल्ड करते हैं या कैपिटल कंट्रीब्यूट करते हैं उतना ही होता है। ये दोनों एंटिटी सेपरेट होती है, अलग अलग होती है, यानी कि मैं अलग हूँ, मेरी कंपनी अलग है। अगर मेरे कंपनी में कुछ डिफॉल्ट होता है या बैंकरप्सी होती है तो मेरे पर्सनल एसेट तक नहीं आएगा, अगर मैं फ्रॉड या इस तरह की कोई एक्टिविटी करके अपनी कंपनी को बर्बाद नहीं किया तब तक कोई दिक्कत नहीं है। तो Private Limited Company में भी टैक्स रेट सेम है। इसके स्ट्रक्चर का बेनिफिट यह है कि अगर आप फ्यूचर में कंपनी में फंड रेज करना चाहते हैं, उस तरह के स्ट्रैटेजी में है, तो आपके लिए प्राइवेट लिमिटेड बेस्ट है। 1% कंपनी उनके लिए अच्छी है कि जो अकेले काम करना चाहते हैं, किसी के साथ काम नहीं कर पा रहे हैं या उनके साथ कोई प्रॉब्लम है या लोगों को वो जोड़ नहीं पा रहे हैं, तो उनके लिए अच्छा। लेकिन अगर बेस्ट सुटेबल देखें तो प्राइवेट लिमिटेड स्टार्टअप्स या बड़े कॉर्पोरेट जो कि बड़े विजन्स के साथ काम करना चाहते हैं उनके लिए अच्छा है। साथ के साथ LLP अगर प्राइवेट लिमिटेड देखें तो LLP की क्रेडिबिलिटी थोड़ी सी कम है as compare to the market. Market में लोगों को लगता है LLP पता नहीं क्या है, बहुतों को अभी पता नहीं, अभी भी नहीं पता है मार्केट में। प्राइवेट लिमिटेड की अपनी क्रेडिबिलिटी होती है, क्रेडिबिलिटी होने की वजह से आपको उसका एक बेनिफिट मार्केट में मिलता है। लेकिन LLP के साथ दिक्कत है कि अगर आप फंड रेजिंग की एक्टिविटी में जाना चाहते हैं तो वहां प्रॉब्लम है, प्राइवेट लिमिटेड में ये सब प्रॉब्लम नहीं है। तो ओवरऑल अगर हम बात करें तो ये एक बहुत व्यू पॉइंट था जो बताने की, साथ के साथ एक पॉइंट जो मैं छूट रहा है, डिसोल्यूशन, मतलब अगर आप प्राइवेट लिमिटेड कंपनी को ख़त्म करना चाहते हैं, ये थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स है। तो इनकॉर्पोरेशन के पहले एक चीज़ ध्यान रखिए कि आपका फ्यूचर क्या है और आप स्लो बढ़ें। स्लो बढ़ने का मतलब यह है कि मैं हमेशा सजेस्ट करता हूं कि आप प्राइवेट लिमिटेड ना जाके Partnership लें, 6 महीने उसमें काम करें, चीज़ों को समझें, अंडरस्टैंड करें कि क्या है। लेकिन इसमें एक चीज़ हमेशा करें कि अगर आपका कोई नाम यूनिक है तो उसका ट्रेडमार्क जरूर करा लें और बाद में उस प्राइवेट लिमिटेड को Partnership को प्राइवेट लिमिटेड में कन्वर्ट कर दें। तो उससे फ़ायदा क्या होगा कि एक तो आपको 6 महीने का एक्सपीरियंस हो गया, अगर किसी दोस्त के साथ आप काम कर रहे हैं तो एक बाउंडेशन समझ में आने लगती है, क्योंकि हमने ये बहुत एक्सपीरियंस किया है कि कंपनी तो जो उसमें हम लोग इनकॉर्पोरेट करा देते हैं, बाद में डिफरेंसेस हो जाते हैं, बिजनेस नहीं चल पाता है, जो आपने स्ट्रैटेजी सोची थी वो नहीं हो पाता है। इसकी वजह से बहुत सी कंपनी को हमने बंद होते देखा है।
लेकिन अब जो नए प्रोविजंस आ गए कि अगर आप कंपनी शट डाउन नहीं करते तो उसके एक अलग प्रॉब्लम है, अलग तरह की कंप्लायंसेस बढ़ते जा रही है, पैनल प्रोविजन बढ़ते जा रही है। तो मेरा और उसको स्ट्रैटेजिक मूव करे जहां लेके जाना है, लेकिन नाम के साथ कॉन्शियस रहे, क्योंकि नाम आपका इंपॉर्टेंट है। अगर वो नाम यूनिक है तो आप उसका टीएम जरूर करा के रख लें, ट्रेडमार्क जरूर कराएं। और अपने जो हमने आपको सिस्टम बताया, जो आपको जो इंफॉर्मेशन मैंने देने की कोशिश की, अभी आप सोच सकते हैं कि आप पे कौन सा अप्लीकेबल है। आप घर से बिजनेस करना चाहें कोई दिक्कत नहीं, आज के डेट में कोई प्रॉब्लम नहीं, आप घर से स्टार्ट कर सकते हैं। और ये कोई भी स्ट्रक्चर आप अपने घर से स्टार्ट कर सकते हैं, कोई भी जरूरत किसी कमर्शियल ऑफिस की जरूरत नहीं है। तो आज के लिए इतना ही है, और अगर आपको इसमें कोई कंफ्यूजन हो या कोई और क्लियरिटी आपको चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। अगर आपने ऑलरेडी स्ट्रक्चर बना रखा है और उसमें कोई प्रॉब्लम फेस